ओनली थ्री मिनट्स में करूँगा टॉपिक क्लियर। आज की वीडियो में हम सीखेंगे दोस्तों कि Tally Prime सॉफ्टवेयर में कोई Voucher Inactive है तो आप उसको किस तरह से Active करेंगे, और कोई Voucher Active है या गलती से आपने उसको Active कर लिया है और वो Voucher आपको प्रॉब्लम दे रहा है तो उसको आप किस तरह से Inactive करेंगे। इसके लिए दोस्तों हम चलते हैं यहाँ से वाउचर्स में। मैंने वाउचर्स को सिलेक्ट किया, एंटर प्रेस किया, दोस्तों हम आगे Voucher एंट्री में। अब यहाँ पर जब आप आएँगे दोस्तों तो यहाँ पर डेबिट नोट Voucher में आपको एंट्री करना है, क्रेडिट नोट Voucher में एंट्री करना है, या इनके इसके अलावा और भी बहुत सारे वाउचर्स हैं उनमें एंट्री करना है, तो आप एंट्री नहीं कर पाएँगे। क्यों? क्योंकि वो Voucher Inactive है। तो पहले तो उन Voucher को हमें Active करना होगा, तभी हम उन Voucher में एंट्री कर पाएँगे। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे वाउचर्स होते हैं, इनमें से कुछ वाउचर्स तो आपको Active मिलते हैं, कुछ Voucher आपको Active करने होते हैं। तो जो Voucher आपको Active हुए नहीं मिल रहे हैं उनको Active करना है, तो इसके लिए आप साइड में बटन मारे, यहाँ पर अदर वाउचर्स का एक बटन है, इस पर कर दीजिए क्लिक या F10 press करिए कीबोर्ड से। मैंने अदर वाउचर्स पर कर दिया क्लिक, दोस्तों हम इस जगह पर आ गए। अब यहाँ पर जो Voucher सक्रिय हैं यानी Active है वो तो हमको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, और जो Inactive है वो हमको यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहे हैं। तो पहले दोस्तों हमको उनको Active करना होगा। जैसे कि यहाँ पर डेबिट नोट Voucher है, क्रेडिट नोट Voucher है, वो हमको यहाँ पर Active नहीं मिल रहे हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे वाउचर्स हमको Active नहीं मिल रहे हैं, तो पहले उनको Active करना होगा। तो दोस्तों Tally Prime सॉफ्टवेयर में किसी Voucher को आपको Active करना है तो यहाँ पर शो Inactive को आप सिलेक्ट कीजिए और कीजिए एंटर प्रेस। और दोस्तों जैसे ही आप ऐसा करेंगे तो देखिए यहाँ पर कुछ Voucher तो ऐसे हैं जो कि आपको डार्क कलर में मिलेंगे और कुछ बहुत ही लाइट कलर में लिखे हुए मिलेंगे। जो डार्क कलर में है वो तो Active हैं, उनको आपको Active नहीं करना है, आप उनको यूज कर सकते हैं। जो बहुत ही लाइट कलर में आपको यहाँ पर लिखे हुए मिल रहे हैं वो दोस्तों यहाँ पर क्या है, Inactive है। पहले आप उनको Active करेंगे तभी आप उनमें एंट्री कर पाएँगे। इसी तरह से जब यहाँ पर हम क्रेडिट नोट Voucher देख रहे हैं तो ये भी क्या है, यहाँ पर Inactive है। तो इस तरह से दोस्तों आपको क्या करना है, जो भी Voucher आपको Active करना है उसको सिलेक्ट कीजिए और एंटर प्रेस कर दीजिए। क्रेडिट नोट को मैंने सिलेक्ट किया और एंटर प्रेस किया दोस्तों। अब यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि आप इसको Active करना चाहते हैं तो आप एंटर प्रेस कर दीजिए। तो देखिए ये Active हो गया क्रेडिट नोट Voucher। अब हम जब अदर Voucher में जाएँगे और यहाँ पर देखेंगे तो क्रेडिट नोट Voucher अब हमको ऊपर ही मिल जाएगा क्योंकि Active है और डार्क कलर में हमको मिल रहा है। तो इस तरह से दोस्तों आपको कोई Voucher है उसको आपको Active करना है। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, सो Inactive में जाते हैं और यहाँ पर देखेंगे तो डिलीवरी नोट यहाँ पर Voucher है, ये भी Inactive है। इसको Active करने के लिए मैंने इसको सिलेक्ट किया, एंटर प्रेस कर दिया और एक बार और एंटर प्रेस कर दिया तो ये भी यहाँ पर Active हो गया। अब जब हम अदर में जाएँगे तो ये देखिए ये भी हमको डिलीवरी नोट Voucher है वो भी हमको सक्रिय मिल रहा है और इसको जब हम सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करेंगे तो हम इसके इसमें जो है एंट्री कर पाएँगे। अब दोस्तों जानते हैं किसी Voucher को आपको Inactive करना है, वो आपको प्रॉब्लम दे रहा है तो कैसे करेंगे। इसके लिए आप जाइए यहाँ से दोस्तों अल्टर में, अल्टर को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कीजिए। फिर आप जाइए Voucher टाइप में। Voucher टाइप में जाने के बाद लिस्ट ऑफ Voucher टाइप्स में से आप क्या कीजिए, जो भी Voucher आपको Inactive करना है उसको यहाँ से सिलेक्ट कीजिए। तो मैं यहाँ पर ले लेता हूँ डिलीवरी नोट, है ना। तो मैंने डिलीवरी नोट को सिलेक्ट किया, एंटर प्रेस किया, डिलीवरी नोट हमारे सामने इस तरह से ओपन होकर आ गया, है ना। अब मैं एंटर एंटर प्रेस करके आऊँगा इस जगह पर। यहाँ पर देखिए आपको लिखा हुआ मिलेगा Active this Voucher type, है ना। इसको कर दीजिए आप नो। नो करने के लिए एनओ प्रेस कीजिए और एंटर प्रेस करके कंट्रोल के साथ ए प्रेस करके इसको एक्सेप्ट कर लीजिए। अब डिलीवरी नोट Voucher आपको नहीं मिलेगा। जैसे हम Voucher एंट्री में जाएँगे और यहाँ पर देखेंगे तो अब डिलीवरी नोट Voucher हमको नहीं मिलेगा, है ना।